Welcome back to the Gujarati chess zone. दोस्तों, सबसे पहले लास्ट वीडियो वाली पजल का आंसर मैं आपको बताता हूँ। Queen takes F three, सब first move sacrifice your queen. G takes F three, उसके बाद रुक डी जी एट चेक। यहाँ पे दो ऑप्शन है, किंग एच वन जिसमें सेकंड मूव में checkmate हो रही है, दूसरा ऑप्शन है बिशप जी थ्री। आप देख सकते हो कि एफ टू का पॉन pin है, तो rook takes G three, H takes G three और bishop F three waiting move करने के बाद फोर्स मेट आ रही है। तो ये था पजल ऑफ द डे। आज मैं आपको दूसरा पजल आज के लिए सेट करता हूँ, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के भेज देना। दोस्तों, ये पजल है जिसमें वाइट टू प्ले है और विन करना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लेके बहुत बढ़िया मूव इसमें ढूंढना है। इसका आंसर मैं अपने अगले वीडियो में आपको दिखा दूंगा। चलिए आज देखते हैं स्कैंडिनेवियन के बारे में। लास्ट टाइम हमने देखा था स्कैंडिनेवियन में आइसलैंडिक गैम्बिट के बारे में। आज मैं आपको एक नॉर्मल वेरिएशन बताऊंगा जो बहुत सारे लोग खेलते हैं, कॉम्प्लिकेशन में नहीं पड़ना चाहते हैं, तो थर्ड मूव में नाइट एफ थ्री करते हैं, तो उसके बारे में आज देख लेते हैं। दोस्तों, पहले आप हम लोगों ने देखा था कि E four D five Portuguese variation, E D five knight F six then D four. उसके बाद मैंने दिखाया आपको देन सी फोर जो आइसलैंडिक गैम्बिट जो हमने रिसेंटली लास्ट वीडियो में देखा था। आज मैं आपको दिखाऊंगा third N F three. Third N F three में आपको करना है बिशप जी फोर। एक नॉर्मल वेरिएशन है, बहुत सारे लोग खेलते हैं और कॉम्प्लिकेशन में नहीं पड़ना चाहते, तो उसके लिए भी आपकी तैयारी होनी चाहिए गेम खेलने की। थर्ड एन एफ थ्री में बिशप जी फोर के बाद यहाँ पे वाइट के पास तीन मेन चॉइस है, एक तो सी फोर, दूसरा है बिशप ए टू नॉर्मल और तीसरी चॉइस है बी बी फाइव प्लस मतलब चेक। तो तीनों वेरिएशन में आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले हम देखेंगे सी फोर। सी फोर के सामने आपका रिप्लाई होगा E six, D takes E six. दोस्तों, पोर्टुगीज में डी टेक्स ई सिक्स में हम नाइट सी सिक्स खेलते हैं, लेकिन यहाँ ये गलती मत करना क्योंकि वेरिएशन चेंज हो गया। यहाँ पे बिशप जी फोर पे है, ना कि बिशप एफ फाइव। तो यहाँ आपको खेलना है bishop takes F three, after queen takes bishop knight C six, उसके बाद E takes F seven, king takes F seven. यहाँ पे आपको पॉन किंग से ले लेना है। हालांकि आपका किंग थोड़ा डिस्टर्ब होगा, लेकिन डेवलप में सबसे आगे हुआ, इसका सबसे ज़्यादा फायदा आपको डेवलप में रहता है। बिशप ई टू उसके बाद वाइट खेलेगा और यहाँ आपको रिप्लाई देना है बिशप सी फाइव।
उसके बाद white castle, rook D, rook E eight, queen D three, queen takes D three, bishop takes D three और rook D eight, bishop C two, then knight B four. दोस्तों ये पोजीशन बहुत ही अच्छा खेलने लायक है ब्लैक के लिए। तो यहाँ से आप आगे गेम खेल के प्रैक्टिस करके अपनी ओपनिंग तैयार कर सकते हो। देखते हैं दूसरा वेरिएशन, बिशप ई टू के बजाय अगर queen डी वन किया वाइट ने, इसी वेरिएशन में थोड़ा सा चेंजिंग हम लेते हैं। अगर queen डी वन जाते हैं तो भी आपको बिशप सी फाइव ही खेलना है। चलिए अब दूसरा वेरिएशन देखते हैं। फोर्थ मूव में bishop E two, N F three, bishop G four, C four के बजाय बिशप ई टू। ये एक नॉर्मल वेरिएशन है। वाइट अपना पॉन वापस देना चाहता है तो यहाँ पे आपको simple queen takes D five करना है। Queen takes D five के बाद वाइट करेगा कैसल, यहाँ पे आपको खेलना है knight C six, H three. ये सबसे बेस्ट मूव मानी जाती है वाइट के लिए। बिशप एच फाइव जाना है, D four, E six, C four, queen D seven, bishop E three, rook D eight. ये पोजीशन से आपको अच्छे से खेल सकते हो। हालांकि थोड़ा सा ब्लैक के लिए पैसिव वेरिएशन है क्योंकि queen डी सेवन जल्दी अटैक में नहीं है अभी, लेकिन आप, अ, बाद में इसे ओपन कर सकते हो। देखते हैं एक और वेरिएशन जिसमें फिफ्थ मूव में नाइट सी थ्री। इस पोजीशन में वाइट नाइट सी थ्री खेल सकता है। अब इसका रिप्लाई आपको queen एफ फाइव से देना है। After H three, bishop takes F three, bishop takes F three, उसके बाद knight C six, bishop takes C six, B takes C six, D three, E six, short castle, bishop D six, queen E two, और जी फाइव, यहाँ से आप अर्ली अटैक कर सकते हो। हालांकि किंग आपका सेंटर में है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि कोई अर्ली अटैक वाइट की ओर से नहीं आ रहा है। जी फाइव के बाद तुरंत आप एच फाइव, then रुक जी एट और ऐसे अच्छे से प्लानिंग करके यहीं पे वाइट को बिजी कर दोगे। दूसरा वेरिएशन देखते हैं, knight F six, N F three, bishop G four और यहाँ पे B B five plus. Fourth move में बी बी फाइव चेक आता है तो आपको खेलना है N B D seven. After H three counter attack करो A six, bishop A four, bishop H five, C four और यहाँ आपको पॉन ब्रेक लेना है बी फाइव से, C into B five, knight takes D five. ये भी काफ़ी प्लेएबल पोजीशन है ब्लैक के लिए। तो ये थी आज की थर्ड एन एफ थ्री की नॉर्मल लाइन। जल्दी से मिलेंगे हम नए वेरिएशन के साथ में। मेरा अगला वीडियो का वेरिएशन आपको अभी बता रहा हूँ। थर्ड मूव में white bishop B five check करता है, जैसे कि A four, D five, E takes D five, knight F six और यहाँ पे भी बी फाइव चेक। अब आपको बताना चाहूँगा कि हम लोगों ने कौन से कौन से वेरिएशन देख लिए हैं। थर्ड डी फोर देख लिया, थर्ड सी फोर देख लिया, थर्ड एन एफ थ्री और अब नेक्स्ट वीडियो में आप देखोगे थर्ड बी बी फाइव चेक। तो इसके बारे में जानने के लिए वीडियो से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आपने नहीं की है तो बेल आइकन दबा रखें, आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और हर तीन दिन या दो दिन में एक वीडियो आपको मिल जाएगा। जल्द ही मिलेंगे। जय हिंद, जय गुजरात।